नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल के टॉपिक काव्य शास्त्र के अंतर्गत अलंकार शास्त्र की। तो दोस्तों हम यहाँ पे डिटेल में देखने वाले हैं अलंकार शास्त्र है क्या, किस आचार्य ने क्या परिभाषा दी है, किसने कितने भेद किए हैं। तो पूरी वीडियो के साथ बनी रहिएगा। यहाँ पे दंडी, रुद्रट, उद्भट सारे आचार्यों के बारे में हम जानने वाले हैं। और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लें। और उसके बाद दोस्तों चैनल के PlayList में TGT PGT 2021 के नाम से एक PlayList दी हुई है, उसमें जाकर वहाँ पे कंप्लीट सिलेबस ugc net GIC का जो सिलेबस है, TGT PGT का जो सिलेबस है, वो वहाँ पे टॉपिक वाइज टॉपिक कंप्लीट कराया गया है। तो आप वहाँ जाकर उन्हें ज़रूर से ज़रूर देखें, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, वीडियो को आखिरी तक ज़रूर। तो दोस्तों अलंकार सिद्धांत, अलंकार जो संप्रदाय है उसके प्रतिष्ठित आचार्य भामह माने जाते हैं। कौन माने जाते हैं? प्रतिष्ठापक। अलंकार संप्रदाय के प्रतिष्ठापक आचार्य भामह हैं। हालांकि आचार्य भरत मुनि ने अलंकार संबंधी कई स्थापनाएं प्रस्तुत की है, परंतु उन्होंने रस सिद्धांत को ही प्रमुखता दिया है, इसलिए अलंकार सिद्धांत के प्रवर्तक भामह को माना जाता है। जहां तक भरत मुनि की बात है, उन्होंने चार अलंकारों उपमा, रूपक, दीपक, यमक का उल्लेख किया है। भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में जिनकी रचना है, उपमा के पांच भेद प्रशंसा, निंदा, कल्पिता, साहसी, किंचित दृषि और यमक के दस भेद किए हैं। तो ये था अलंकार संप्रदाय के प्रतिष्ठापक आचार्य भामह जी और भरत मुनि के बारे में। अलंकार सिद्धांत के प्रमुख आचार्य, अलंकार संप्रदाय के प्रमुख आचार्य या व्याख्याता भामह छठवीं शताब्दी का पूर्वार्ध, दंडी सातवीं शताब्दी, उद्धट आठवीं शताब्दी तथा रुद्रट नौवीं शताब्दी का पूर्वार्ध है। भामह का अनुकरण दंडी ने किया और भामह तथा दंडी का उद्घत ने उद्धट ने किया है। उपरोक्त सभी आचार्य अलंकार को ही काव्य की आत्मा मानते हैं। भारतीय काव्यशास्त्र के इतिहास में यही संप्रदाय सबसे प्राचीन माना जाता है। कौन सा काव्यशास्त्र के उसमें? अलंकार संप्रदाय। फिर है अलंकार सिद्धांत के आचार्यों की मूल अवस्थाएं, मूल स्थापनाएं। अलंकार सिद्धांत के आचार्यों की मूल स्थापनाएं सबसे पहले दिया हुआ है आचार्य भामह।
भामह कश्मीर के निवासी थे तथा इनके पिता का नाम रक्रिल गोमी था। कभी-कभी ये प्रश्न भी पूछ लेता है कि भामह के पिता का नाम क्या था, रक्रिल गोमी। बलदेव उपाध्याय ने भारत <clears throat> Baldev Upadhyay ने भामह का समय छठी शताब्दी का पूर्वार्ध निश्चित किया है। सर्वप्रथम भामह ने ही अलंकार को नाट्यशास्त्र की परतंत्रता से मुक्त कर एक स्वतंत्र या संप्रदाय के रूप में प्रस्तुत किया और अलंकारों को काव्य का अनिवार्य तत्व घोषित किया। भामह के अनुसार शब्दार्थौ सहितौ काव्यम, अर्थात शब्द और अर्थ दोनों का स्वभाव काव्य है। इन्होंने किसने? भामह ने भा इन्होंने काव्यालंकार भामहलंकार नामक ग्रंथ की रचना की जो छह परिच्छेदों में विभक्त है। भामह के काव्यालंकार में परिच्छेदानुसार निरूपित विषयों की तालिका कुछ इस प्रकार है। किस प्रकार है, यहाँ पे दिया हुआ है। एक तरफ है अध्याय और दूसरी तरफ है उनका विषय। काव्य साधन, लक्षण तथा भेदों का निरूपण, अलंकार निरूपण, अलंकार निरूपण, दस दोषों का निरूपण, न्याय विरोधी दोष निरूपण, शब्द शुद्धि निरूपण। ये क्या है? भामह के काव्य अलंकार में परिच्छेदानुसार निरूपित विषयों विषय हैं जिनके बारे में उन्होंने बताया है। भामह भामह ने अलंकार को काव्य का एक आवश्यक आभूषक तत्व मानते हुए कहा है, न कांतमिपि विभूषणम विभाति वनिता मुखम, अर्थात बिना अलंकारों के काव्य उसी प्रकार शोभित नहीं हो सकता जिस प्रकार किसी सुंदर स्त्री का मुख बिना अलंकारों के शोभा नहीं पाता। उन्होंने अड़तीस अलंकारों का वर्णन किया है, जिसमें दो शब्दालंकार अनुप्रास और यमक तथा छत्तीस अर्थालंकार हैं। भामह ने अलंकार का मूल मतलब प्राण वक्रोक्ति को माना है। भामह ने रीति को न मानकर काव्य गुणों का विवेचन किया है। भरत मुनि द्वारा वर्णित दस गुणों के स्थान पर तीन गुणों, तीन गुण कौन कौन से? माधुर्य, ओज तथा प्रसाद का वर्णन किया है। भामह को अभाववादी कहा जाता है क्योंकि उन्होंने काव्य में ध्वनि की सत्ता स्वीकार नहीं की है। ध्वनि की सत्ता को उन्होंने स्वीकार नहीं किया है। फिर दूसरे आचार्य के रूप में नाम आता है यहाँ पे आचार्य दंडी। आचार्य दंडी अलंकार संप्रदाय के दूसरे प्रमुख आचार्य हैं। दंडी का समय सातवीं शताब्दी स्वीकार किया जाता है। ये दक्षिण भारत के निवासी थे। दंडी पल्लव नरेश सिंह विष्णु के सभा पंडित थे। उन्होंने काव्यादर्श नामक ग्रंथ की रचना की। काव्यादर्श में चार भाग मतलब परिच्छेद तथा लगभग 650 श्लोक हैं।
दंडी प्रथम आचार्य हैं जिन्होंने वैदर्भी तथा गौड़ी रीति के पारस्परिक अंतर को स्पष्ट किया तथा इसका संबंध गुण से स्थापित किया। दंडी के काव्यादर्श में परिच्छेदानुसार निरूपित विषयों की तालिका कुछ इस प्रकार है। ये यहाँ पे दिया हुआ है अध्याय और दूसरी तरफ उनका विषय। विषय है काव्य लक्षण, भेद, रीति तथा गुण का विवेचन, अर्थालंकार निरूपण, शब्दालंकार निरूपण, विशेषता इसमें यमक का उल्लेख किया गया है, दश विधि काव्य दोषों का विवेचन। काव्यादर्श दंडी। आचार्य दंडी ने अलंकार शब्द को परिभाषित करते हुए लिखा है कि काव्य की शोभा बढ़ाने वाले धर्म को अलंकार कहते हैं। काव्य शोभा करना शोभा करान धर्मान अलंकारन प्रचभते प्रचक्षते। दंडी ने उनतालीस अलंकारों का वर्णन किया है, जिसमें से चार शब्दालंकार कौन कौन से? अनुप्रास, यमक, चित्र, प्रहेलिका और पैंतीस अर्थालंकार हैं। दंडी ने अतिशयोक्ति को पृथक अलंकार निरूपित किया है। दंडी प्रबंध काव्य को भाविक अलंकार मानते हैं। बलदेव उपाध्याय दंडी को रीति संप्रदाय का मार्गदर्शक भी मानते हैं। तो ये था दंडी के बारे में। आगे देखते हैं आचार्य रुद्रट के बारे में, आचार्य उद्भट के बारे में। आचार्य उद्भट उद्भट अलंकार से संबंधित आचार्य थे। इनका समय आठवीं शताब्दी का उत्तरार्ध माना जाता है। आचार्य बलदेव उपाध्याय ने इन्हें कश्मीर के राजा जयापीड का सभा पंडित माना है। आचार्य उद्भट ने काव्यालंकार सार संग्रह नामक काव्यालंकार सार संग्रह नामक ग्रंथ में अलंकारों का आलोचनात्मक एवं वैज्ञानिक ढंग पर विवेचन किया है। उद्भट ने रास अलंकारों में समाहित को स्वीकार किया तथा नाट्य में शांति रस की प्रतिष्ठा की। आचार्य उद्भट ने इकतालीस अलंकारों का वर्णन किया है। श्लेष को सभी अलंकारों में श्रेष्ठ मानते हुए श्लेष के दो प्रकार, शब्द श्लेष तथा अर्थ श्लेष की कल्पना तथा दोनों को अर्थालंकारों में ही परिगणित किया है। उद्भट ने पुनरुक्त पुनरुक्तोदाभास, छेकानुप्रास, लाटानुप्रास, काव्य हेतु, काव्य दृष्टांत और संकर नामक नवीन अलंकारों की उद्भावना भी की है। इन्होंने अलंकारों को सर्वप्रथम छह वर्गों में वर्गीकृत किया है। उद्धट ने उद्भट ने अर्थभेद से शब्द भेद की कल्पना की और अर्थ के दो भेदों की कल्पना, पहला विचारित सुस्त तथा दूसरा अविचारित रमणीय की कल्पना की है।
मतलब दो भेद किए हैं, विचारित सुस्त सुस्त तथा दूसरा है अविचारित रमणीय। फिर है आचार्य रुद्रट। रुद्रट कश्मीर के निवासी थे तथा इनका समय 9वीं शताब्दी का पूर्वार्ध स्वीकार किया जाता है। तो दोस्तों इनका जो है ना जन्म काल याद कर लीजिएगा, जैसे कि 9वीं, 7वीं, 8वीं कब कौन से आचार्य आए, इनमें से प्रश्न पूछ लेता है। और इनकी जो परिभाषा है उसमें से भी प्रश्न पूछ लेता है, कभी-कभी रचनाएं भी पूछ लेता है। चलिए देखते हैं। रुद्रट की रचना का नाम है काव्यालंकार। इस ग्रंथ में 16 अध्याय तथा कुल 74 श्लोक हैं श्लोक हैं। आचार्य रुद्रट ने सर्वप्रथम अलंकारों का वैज्ञानिक वर्गीकरण प्रस्तुत किया है। तो ये प्रश्न भी बनता है कि किस आचार्य ने सर्वप्रथम अलंकारों का वैज्ञानिक वर्गीकरण प्रस्तुत किया है, तो नाम आएगा आचार्य रुद्रट। इन्होंने अलंकारों के चार वर्ग वास्तव, औपम्य, अतिशय और श्लेष में विभाजित किया है। इन्होंने रसवत आदि अलंकारों को अमान्य ठहराकर भामा के समय से रस और भाव को अलंकार के भीतर स्थान देने की त्रुटिपूर्ण परंपरा का परिशोधन किया है। भारतीय काव्यशास्त्र के अन्य आचार्यों का अलंकार संबंधी विचार क्या है, तो आइए देखते हैं। गैर अलंकारवादी आचार्यों ने भी अलंकार सिद्धांत पर अपना मत व्यक्त किया है, जिसमें प्रमुख आचार्यों के जो विचार हैं वो कुछ इस प्रकार हैं। सबसे पहले नाम आता है आचार्य वामन। आचार्य वामन रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य हैं। तो रीति संप्रदाय के प्रवर्तक आचार्य कौन है? आचार्य वामन। इनके ग्रंथ का नाम है काव्यालंकार सूत्र वृत्ति। इन्होंने 32 अलंकारों का विवेचन किया है। इन्होंने व्याजोक्ति नामक नवीन अलंकार की उद्भावना भी की है। वामन ने गुण को काव्य का नित्य धर्म और अलंकार को अनित्य धर्म माना है। काव्य शोभाया कर्तारो धर्मा गुणा, उनके अनुसार गुण आदि काव्य के शोभा कारक धर्म हैं, तो अलंकार उस शोभा के वर्धक हैं और रस गुणों की कांति। इस प्रकार वामन की दृष्टि में अलंकार का महत्व गुणों की अपेक्षा कम हो गया। आचार्य वामन ने वक्रोक्ति को अर्थालंकार में परिगणित कर उसे सादृश्य में उत्पन्न होने वाली लक्षणा के रूप में परिभाषित किया है। वामन अर्थालंकार को उपमा का प्रपंच मानते हैं। आचार्य वामन अलंकार को साध्य और साधन दोनों माना है। आचार्य वामन ने अलंकार को साध्य और साधक दोनों रूप में स्वीकार किया है, दोनों रूप में माना है। वामन का दो सूत्र अलंकार के संबंध में प्रसिद्ध हैं, कौन से? काव्यम ग्रहा ग्रहम लंकारत और दूसरा है सौंदर्यम अलंकारः।
फिर है आचार्य कुंतक। आचार्य कुंतक ने 20 अलंकारों का वर्णन किया है। वहीं आचार्य भोज ने अलंकारों के 3 वर्ग किए हैं, बाह्य, आभ्यंतर और उभय, और उन्हें क्रमशः शब्दालंकार, अर्थालंकार तथा मिश्रा या उभयालंकार कहा तथा प्रत्येक के 24-24 भेदों का निरूपण कर कुल 72 अलंकारों का वर्णन किया है। इन्होंने प्रबंध, प्रबंधालंकार की उद्भावना कर प्रबंध या नाटक को भी अलंकारों में परिगणित किया है। भोज ने उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा आदि को उभयालंकार की कोटि में रखा है। फिर है आचार्य मम्मट। आचार्य मम्मट ने सम, सामान्य, विनोक्ति एवं अद, अत, अतद्गुण इन चार नवीन अलंकारों की उद्भावना की है। मम्मट ने काव्य लक्षण में अनलंकृति पुनः क्वापि कहकर काव्य में अलंकारों की अनिवार्यता, अनिवार्य उपयोगिता को समाप्त कर दिया। उनके अनुसार गुण रस के नित्य धर्म है, अलंकार शब्द के अस्थिर धर्म है। गुण रस शास्त्रार्थ एवं नित्य रूप से उत्कर्षक है, पर अलंकार शब्दार्थ की शोभा के माध्यम से ही रस के उत्कर्षक हैं और वह भी अनित्य रूप से। फिर है आचार्य रुय्यक। आचार्य रुय्यक ने अलंकार अर्थालंकारों के पांच वर्ग, सादृश्य वर्ग, विरोध वर्ग, श्रृंखला वर्ग, न्यायमल वर्ग, वर्ग कन्याय मूल, वाक्य न्याय मूल और लोकन्याय मूल तथा गुणार्थ प्रतीक मान वर्ग किए हैं। इन्होंने परिणाम, उल्लेख, विकल्प और विचित्र नामक चार नवीन अलंकारों की उद्भावना भी की है। आचार्य रुय्यक ने उपमेय प्रकार वैचित्र्य वैचित्र्य नाणे कालंकार बीज भूतेति प्रथम निर्दिष्टा कहकर उपमा को अलंकारों का मूल माना है। तो दोस्तों पढ़ने में बहुत लंबा है तो ध्यान से पढ़िएगा, मुझसे भी थोड़ा सा टफ हो गया, ठीक है। फिर आगे है आचार्य जयदेव। आचार्य जयदेव ने अलंकार निरूपण की ऋजु एवं संक्षिप्त शैली का प्रवर्तन किया, जिसका अनुसरण रीतिकाल के अनेक कवियों ने किया है। वहीं आचार्य विश्वनाथ ने निश्चय तथा अनुकूल दो नवीन अलंकारों का निरूपण किया है। फिर आचार्य जगन्नाथ का यहाँ पे नाम आता है। आचार्य जगन्नाथ ने शब्दालंकारों को अधम काव्य, अर्थालंकारों को मध्यम काव्य तथा गुणीभूत व्यंग और ध्वनि को क्रमशः उत्तम और उत्तमोत्तम काव्य माना है।
वहीं अगर आनंदवर्धन की बात करें तो आनंदवर्धन ने अलंकारों का नूतन लक्षण प्रस्तुत करते हुए इसका महत्व और भी कम कर दिया। आनंदवर्धन ने कहा है, अंगाश्रितास्त्वलंकारः मान मंतव्यः कटकादिवत, अर्थात अलंकार शब्द और अर्थ के आश्रित रहकर कटक, कुंडल आदि के समान शब्दार्थ रूप शरीर के शोभाजनक हैं, अतः इनके अंतर्गत ध्वनि को समाविष्ट नहीं किया जा सकता क्योंकि ध्वनि विशुद्ध रूप से आंतरिक तत्व है। फिर है जयदेव। जयदेव ने अलंकार को काव्य का अनिवार्य तत्व माना है और अलंकार विहीन रचना को उष्णता रहित अग्नि की भांति व्यर्थ माना है। उन्होंने लिखा, उन्होंने लिखा भी है, क्या लिखा है? अंगीकरोति यह काव्यम शब्दार्थौ नलंकृति असौ न मन्यते कस्माद नुसण मनलम कृति। केशवदास केशवदास इन संस्कृत आचार्यों के परवर्ती काल में हिंदी में बहुत से ऐसे आचार्य हुए जिन्होंने अलंकार संप्रदाय का समर्थन किया, जिनमें केशवदास ने अलंकार को परिभाषित करते हुए लिखा, यद्यपि सुजाति सुलक्षणी सुवरन सरस सुव्रत भूषण बीना न राजी कविता बनीता चित्त। ये तो पंक्ति कई बार पूछी जा चुकी है परीक्षाओं में कि ये पंक्ति किसकी है, तो केशवदास जी की है और ये केशवदास जी ने अलंकार को परिभाषित किया है इन पंक्तियों के माध्यम से। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो जो कि हमने अलंकार शास्त्र पर आधारित वीडियो बनाई थी। अगर यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करें। और कोई भी समस्या हो रही हो, कोई भी प्रॉब्लम हो रही हो तो हमारा कमेंट, हमारा व्हाट्सएप नंबर यहाँ पे दिया हुआ है, वहाँ पे जाके मैसेज कर सकते हैं या फिर आप हमें कमेंट में भी बता सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक में, अगले टॉपिक, अगली वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।